पॉंडेचरी मद्रास से करीब 1500 किलोमीटर साउथ की तरफ कोरोमंडल कोस्ट पर वसा हुआ है 17th सेंचुरी में एक फ्रेंच मिन ने फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेडिंग पोस्ट बनाने के लिए इस जगे पर कबजा किया था हर फ्रेंच गवनर जेनरल के साथ साथ पॉंडेचरी की इंपोर्टेंस भी बढ़ती गई लेकिन इन सब में सबसे इंबिश्रस था जेनरल डूपले यद्यपी इस ख्रेत्र के आसपास फ्रेंच और प्रिटिश में कई बार के उध्य छड़ा पर पॉंडेचरी पर फ्रांस की डुमेनिन बराबर बनी रही 1954 में जब बाकी फ्रेंच पॉकेट्स भारत को वापिस दी गए तब कहीं जाकर पॉंडेचरी पर से भी फ्रांस का अधिकार हटा सारे नगर में राइट अंगल स्ट्रीट्स का जाल बिचा हुआ है और इसकी स्किल्फुल टाउन प्लानिंग अब भी उतना ही मानी रखती है जतना पहले पॉंडेचरी म्यूजियम में भी ना सिर्फ इसके प्राचीन इतिहास और आर्केलोजिकल एक्स्किवेशन के आर्टिफैक्ट सलामत है बलकि इसकी फ्रेंच हेरिटेज की निशानिया भी सुरक्षत है म्यूजियम में गवनर जेनरल डूपले की स्टाडी और चेंबर को बड़ी मेहनत से रेस्टॉर करके बिलकुल वही रूप दिया गया है जो डूपले की समय में था एक और हिसे में एक साधारन फ्रेंच परिवार का लाइफस्टाइल रिक्रियेट किया गया है उस समय के सूविनेज, कटलरी और फरनिचर सब कुछ यात्री को एक शण के लिए बीते दनों में पहुँचा देते हैं लेकिन मौडन पॉंडिचरी का असली चरित्र पुराने घरों और इमारतों के फ्रेंच आर्किटेक्ट्रल स्टाइल में जहलगता है जिन में पीते कल का विलास और वैभव अभी भी बरकरार है पॉंडिचरी के बीच टाउन के रहन सहन में भाग दौड और तेज कदमी के लिए कोई जगए नहीं है यहाँ बसे विदेश्यों द्वारा खेले जा रहे टेनिस के गेम से भी यही शान्ती प्रयता और आराम पसंदी जाहिर होती है यहाँ की कई परंपराओं में फ्रेंच एंफ्लुएंच साफ नजर आता है जैसे की मैसकरेड कार्निवाल डांस इस मुखोटे के उतसब में कई भारतीय रंग भी मिले हुए हैं लेकिन असेंशली यह फ्रेंच फेस्टिव ट्रेडिशन का ही अंग है यहां के गौथिक चर्चेज यहां के निवासियों की श्रद्धा का प्रतीक हैं यह जितने पवित्र हैं देखने में उतने ही प्रभावशाली भी है इनकी गौथिक आचेज और स्टेंट ग्लास क्रिश्टियन आर्ट फॉर्म्स के मोस्ट इंप्रेसिव एक्जैम्पल्स में से हैं लगता है जैसे यहां आकर आत्मिक शान्ती मिल गई हो लेकिन दक्षन भार्तिय परंपरा भी यहां उतनी ही स्थापित है जितनी की फ्रासी सी यहां के मंदरों के प्रांगडों में होने वाले नृत्यों को ही लीजे प्रादेश क्रिवाज और संगीत की अजब ही जुगलबंदी दिखाई देती है कालि आट्टम जहां देवी काली द्वारा एक असोर का बद यहां की प्रादेशिक संस्कृती से जन में एक विशेश तरह के नृत्य नाटक में दर्शा आया जाता है यात्रियों को ये नृत्य और नाटक भले ही अंजान और अपरिशत लगें लेकिन पॉंडिचरी के निवासियों के लिए तो ये जीवन उत्सव का अभिनांग है सारी पॉंडिचरी में व्याप्त आध्यात में गवातावरण और अभिन्दो आश्रम की वज़े से और भी गहन हो जाता है मानवी ये एकता के संदेश वाहक श्री और अभिन्दो घोश के संबान में श्री मा ने 1926 में इस आश्रम की स्थापना की थी इसी आश्रम का एक वितांध है औरोबिन्द एक शहर जो श्री औरोबिन्दो और श्री मा के दर्शन का प्रतिन धित्व करता है ये सारी बस्ती शांती पूर्ण प्रकृती की गोद में बसी हुई है और इसका केंद्र है बीचो बीच खड़ा मात्रि मंदर जिसके हेमिस्फेरिकल शेप का निर्मान 1971 में शुरू हुआ था लेकिन आम टोरिस्ट के लिए पॉंडिचेरी के मानी है अठखेलिया करता समंदर, मीलों लंबे बीच पर विकरी सुनहरी रेत और गहरी शांती शहर की भीरभार से दूर छुट्टी बनानी के लिए इससे परफेक्ट जगय क्या हो सकती है क्योंकि सुनहरी धूप और नमकीन हवा तो रोज दिन सभी का बरावर सतकार करती है इस पूरे क्षेत्र को मौडरन टोरिस ट्राफिक सस्टेन करने के लिए काफी इंफ्रास्ट्रक्शल सपोर्ट दिया जा रहा है शहर के लिए एक आधुनिक एरपोर्ट का निर्वान किया गया है वायुदूत की उड़ाने पॉंडिचरी को बाकी भारत से जोड़े रखती है बसेज और टैक्सीज टोरिस्ट को सभी मूल सो विधाएं देने के प्रयास का हिस्सा है जैसे की है बीच साइड कैफे जो की एक फेवरेट टोरिस्ट हांट बनता जा रहा है पूरी एस्प्लनेड में इसी तरह की आकर्शक कॉफी शॉप्स की पूरी कत्ब पॉंडिचरी आज का पॉंडिचरी पूरब और पश्चम की सभ्थाओं का एक अनुपम संगम है फ्रेंच डिजाइन की टोपी पहने पुलिस्मेन जहां तहां फ्रेंच में लिखे रोड साइंस कहीं न कहीं इस बात का एहसास दिला ही देते हैं कि भारत भूमी पर व्यशुद्ध भारतीय संस्कृती में घुल मिलकर भी फ्रांस का एक छोटा सा कोना अब भी आबाद है का भारता है